हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का भौतिक विज्ञान की इस भौकाल क्लास में। मैं विपिन सिंह, आपका भौतिक विज्ञान टीचर, एक बार फिर से आपके सामने। और आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे जिसके बारे में आप बार बार पूछते रहते हैं, क्योंकि भौतिक विज्ञान में, पूरे भौतिक विज्ञान की अगर मैं बात करूं तो कुछ ऐसे डिवाइसेस हैं, कुछ ऐसे यंत्र हैं, कुछ ऐसे संयंत्र हैं जिनके बारे में आपको पढ़ना होता है, जिसमें से एक है वान डी ग्राफ generator. तो वान डी ग्राफ जनित्र के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। आप देख सकते हैं इस लेक्चर में वान डी ग्राफ जनित्र अगर मैं बात करूं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक टॉपिक हो जाता है आपका कक्षा बारहवीं के लिए। एग्जाम की अगर मैं बात करूं तो कुछ जगह से, कुछ बोर्ड से ये थोड़ा सा एग्जाम से हट गया है सिलेबस से, तो आप चेक कर लेंगे अपना सिलेबस। बाकी अगर मैं देखूं तो इम्पोर्टेंट ही है सभी बोर्ड के लिए। और बोर्ड के बाद अगर आप सी यू ई टी, नीट या फिर जेई की तैयारी करते हैं तो हालांकि नीट में और जेई में इसका सिलेबस का पार्ट तो रहता नहीं, लेकिन सी यू ई टी में इसका पार्ट है, सी यू ई टी में ये एग्जाम का पार्ट आपका रहेगा। तो थोड़ा सा अगर आप इस तरह से पढ़ रहे हैं, टारगेट कर रहे हैं तो अच्छी चीज़ें हैं, ठीक है, ठीक है। तो स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता का ये लास्ट टॉपिक होता है वान डी ग्राफ generator. आप देख सकते हैं यहाँ पर बना हुआ है, इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा। ये थोड़ा सा बेसिक सा डायग्राम है। क्लास को फटाफट से शेयर कर लेंगे अपने दोस्तों के साथ ताकि मैं स्टार्ट कर सकूं। एक बार इस क्वेश्चन को देखते हैं, इस इस टॉपिक पर कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर मैं इसकी बात करूं तो आप देख सकते हैं वान डी ग्राफ जनित्र का वर्णन निम्नलिखित शीर्षकों के आधार या अंतर्गत कीजिए। संरचना बनानी होती है, नामांकित आरेख करना होता है, जो संरचना है उसको नामांकन करना होता है कि क्या क्या चीजें हैं उसमें, सिद्धांत बताना होता है, इसके उपयोग बताने होते हैं, इसके दोष बताने होते हैं। तो ये टॉपिक अगर देखा जाए तो ये पांच नंबर का इस तरह से एक क्वेश्चन ये बनता है। हालांकि ये जनरली अगर देखा देखा जाए तो पांच नंबर में कभी पूछा नहीं गया है, ठीक है। बहुत पहले पूछा जाता था, दस पंद्रह साल पहले की बात करें तो पूछा गया है। अभी बहुत सालों से क्योंकि पेपर का पैटर्न और सिलेबस थोड़ा सा जब से चेंज हुआ है, खास करके 2012 और 13 से मैं बात करूं तो इसको बड़े क्वेश्चन में पूछना बंद कर दिया है इस टॉपिक को। तीन नंबर और दो नंबर में पूछा गया है, ठीक है। दूसरा तरीका है इस क्वेश्चन को पूछे जाने का, ये पहला तरीका है पूछे जाने का, ये दूसरा तरीका है। दूसरा तरीका है कि वान डी ग्राफ जनित्र की रचना एवं कार्यविधि समझाइए, इसके उपयोग बताइए। तो क्योंकि आप देख सकते हैं छोटा सा है, रचना पूछा गया है, रचना मतलब वही संरचना की बात की जा रही है, डायग्राम बनाना है आपको, फिर इसका वर्किंग समझाना है, कार्यविधि समझाना है और इसके उपयोग, इसका यूज जो है आपको बताना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन चीजें पूछी गई है। तो ये भी टॉपिक आपका पांच नंबर के आसपास का हो जाता है, चार या पांच नंबर का टॉपिक बन जाता है अपने आप में, चार से पांच नंबर का टॉपिक बन जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट ये किस तरह से पूछा जा सकता है, तो पूछने के अलग अलग तरीके हैं इसका। वान डी ग्राफ generator का वर्णन निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर कीजिए और उपकरण का नामांकित चित्र बनाइए। फिर से संरचना की बात की जा रही है, तो अगर देखेंगे आप हर बार संरचना की बात की जा रही है। इसके बाद कार्यविधि वर्किंग जो है इसकी बात की जा रही है कि काम कैसे करता है, और ठीक है, और इसके उपयोग, तो उपयोग हर जगह आपको देखने को मिलेगा, यहाँ भी उपयोग है, यहाँ भी उपयोग है, यहाँ भी उपयोग है। उपयोग और संरचना, उपयोग संरचना, ठीक है, और इसके साथ साथ कार्यविधि। तो कार्यविधि जो है वो भी आपको हर बार पूछी जा रही है कार्यविधि बताने को। तो ये वान डी ग्राफ generator में ये जो छोटी छोटी कुछ चीजें हैं जिनको आपको याद रखना है, ठीक है, और इस प्रकार से ही प्रश्न पूछा जाता है। एक बार क्लास को फटाफट से सही बच्चे शेयर करेंगे अपने दोस्तों के साथ, क्लास को ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंचाएंगे फटाफट से, और जो बच्चे नए आएंगे वो सब्सक्राइब करके रखेंगे, या जो नए हैं वो सब्सक्राइब करके रखेंगे फटाफट से, ठीक है, सही है यहां तक। चले अब स्टार्ट करें। तो वान डी ग्राफ generator आपने सबने पढ़ा होगा। वान डी ग्राफ generator ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा और बहुत कठिन टॉपिक है, बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है, संधारित्र के अंदर आता है, विभवांतर और संधारित्र के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। तो होता क्या है जो है van de Graaff generator. Van de Graaff generator अगर मैं बात करूं उत्तर इसके किस किस प्रकार से आपको लिखना है, तो देख सकते हैं आपको उत्तर इस प्रकार से लिखना है कि वान डी ग्राफ generator एक विद्युत उत्पादक मशीन है, इसकी सहायता से 10 लाख वोल्ट, ध्यान से पढ़िएगा, 10 लाख वोल्ट या आप कह सकते हैं इससे भी अधिक विभवांतर उत्पन्न किया जा सकता है। तो जो विभवांतर, जो वोल्टेज उत्पन्न किया जा सकता है, ठीक है, वो कितना उत्पन्न किया जा सकता है बेटा, 10 लाख वोल्ट। तो इसका एक यूज आपको समझ में आ रहा है कि इसका जो यूज है, इसका जो उपयोग है कहां करते हैं बेटा, विभवांतर उत्पन्न करने में, ठीक है, एक तरह से विद्युत उत्पन्न करने में किया जा रहा है। आप देख सकते हैं विद्युत विभवांतर उत्पन्न करने में किया जा रहा है वान डी ग्राफ generator का काम। अब वान डी ग्राफ generator में ज्यादातर आप देखेंगे कि धनात्मक आवेशों को लिया जाता है। अभी मैं दिखाता हूं काफी सारी चीजें, इसके संरचना के बारे में बात करते हैं। तो संरचना आप देखेंगे तो वान डी ग्राफ generator में एक एक छोटा सा आप एक चीज जानते हैं, कॉन्सेप्ट आपको मैं थोड़ा सा दिखा दूं। धारिता जो हम पढ़ते हैं, धारिता या संधारित्र की धारिता जिसको हम बोलते हैं, एक कॉन्सेप्ट आप पढ़ते हैं चैप्टर में, इस छोटे से कॉन्सेप्ट पर ही आधारित है, जिसको सिद्धांत के बारे में अभी मैं बताऊंगा, इसका सिद्धांत दिखाता हूं आपको। तो एक छोटी सी चीज आप जानते हैं कि अगर कोई गोला है, गोलीय चालक है, तो गोलीय चालक की त्रिज्या अगर मैं कह दूं आर है, इसकी धारिता अगर मुझे लिखनी है, इसकी धारिता अगर मैं कहूं सी है, तो आप जानते हैं सी क्या होती है बेटा, फोर पाई एप्सिलॉन not और आर. मतलब गोलीय चालक की जो धारिता होती है सी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है बेटा आर के, ठीक है। मतलब आप ये बात कर रहे हैं कि जितना बड़ा त्रिज्या होगा उतनी बड़ी, उतना ज्यादा धारिता होगी, ठीक है। मतलब कि आकार जितना बड़ा होगा चालक गोले का उतना ज्यादा धारिता होगी उसकी। ये कॉन्सेप्ट है थोड़ा सा यहां पर। तो दो तरह के कॉन्सेप्ट यहां पर लग रहे हैं, एक तो कॉन्सेप्ट ये लग रहा है, दूसरा कॉन्सेप्ट आप जानते हैं कि Q बराबर CV होता है, तो Q directly proportional to V होता है और Q बराबर हम लिखते हैं CV। मतलब आप देख सकते हैं कि आवेश देते जाएंगे तो विभव बढ़ता जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। विभव बढ़ाना है तो आवेश को हमें देना पड़ेगा, आवेश देते जाएंगे विभव बढ़ता जाएगा, मतलब विभव बढ़ेगा तो इसका मतलब आवेश देना पड़ेगा। विभवांतर अगर आपको बढ़ाना है तो आवेश देना पड़ेगा। तो दो चीजें हैं, हमको सबसे पहले तो आकार बड़ा करना है धारिता बढ़ाने के लिए, और आवेश देना है। आवेश देंगे तो हमें विभवांतर मिल रहा है, तो विभवांतर बढ़ाने के लिए आवेश ज्यादा से ज्यादा देना पड़ेगा, क्योंकि C बराबर आप देखेंगे, C बराबर क्या होता है, Q divide by V। Q और V का अनुपात है। C का अगर मान आप देखें, C का मान अगर ये ये वाला यहां रख दूं मैं, तो C का मान क्या है बेटा, four pi epsilon naught R, और ये बराबर है Q by V। अर्थात आप देख सकते हैं कि विभवांतर अगर मुझे लिखना है V, तो V बराबर आप लिखेंगे, ये आ जाएगा Q divide by four pi epsilon naught R के। तो फॉर्मूला आप जानते हैं विभव का, मतलब कि आपको यहां पर विभवांतर बढ़ाना है, सिंपल सी चीज है, विभव ज्यादा से ज्यादा करना है, 10 लाख वोल्ट करना है। तो दो कॉन्सेप्ट है, एक तो आकार बहुत बड़ा करना पड़ेगा ताकि धारिता बहुत ज्यादा, धारिता जितनी ज्यादा होगी उतना ज्यादा आवेश धारण करेगा, ठीक है। और कैसे विभवांतर बढ़ेगा, आवेश देते रहेंगे विभवांतर बढ़ता रहेगा, तो विभवांतर बढ़ाने के लिए आवेश देना पड़ेगा। अब इस कॉन्सेप्ट पर ही आधारित है। देखिए तो एक ये खोखला चालक गोला है, चालक गोला इसलिए लेते हैं बेटा, चालक खोखला गोला इसलिए है क्योंकि हम जानते हैं कि आवेश जो है चालक के कहां पर फैलता है बेटा, सतह पर फैलता है, सिंपल सी चीज है। यहां पर देखेंगे एक मोटर लगी हुई है, ये एक मोटर है, मोटर पर बेल्ट लगा हुआ है, बेल्ट लगा होता है, जो बेल्ट लगा होता है बेटा, ये नीले कलर का जो बेल्ट दिख रहा है आपको, ये बेल्ट विद्युत रोधी होता है, या हम बोल सकते हैं जैसे चमड़ा है ना, चमड़े का होता है। जैसे बेल्ट आप देखते हैं, जैसे चक्की पे आप जाते हैं, आटा चक्की पे आप जाते हैं तो वहां पर बेल्ट लगा होता है ना मोटर के, मोटर के साथ ब्लैक कलर का बेल्ट लगा होता है, बड़ा सा चौड़ा सा चल रहा होता है, ठीक है। या आप, मैं बात करूं कि यहाँ पर सरसों ले जाते हैं, है ना, तेल निकालते हैं, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, सरसों की पेराई होती है, तेल निकलता है, तो वहां पर भी देखेंगे बेल्ट चल रहा होता है बड़ा सा, है ना, मशीन के साथ। तो वैसा ही बेल्ट है, एक एक बेल्ट चल रहा होता है और एक बहुत बड़ा ये देखो गोला लगा है, और गोले के साथ यहां पर एक देखो तो एक धात्विक ब्रुश लगा है, मतलब एक धातु जो है, एक सीधी सी छड़ है, डंडी है जो कि आके और इस बेल्ट के पास ऐसे तिकोना टाइप का बना दिया गया है और वो बेल्ट से बिल्कुल टच हो रहा है बस, ठीक है। अच्छा, और ये बेल्ट लगातार चल रहा है। यहां नीचे भी एक वैसा ही ब्रुश लगा होता है, वैसा ही धात्विक ब्रुश लगा है, धात्विक ब्रुश लगा है जो स्रोत से आवेश प्राप्त करता है। अब ये तिकोना, ये कोना क्यों बनाया जाता है, इसको कई बार आप ऐसे देखते हैं, कई बार देखेंगे ऐसे बना होता है, ठीक है। ये बेल्ट के पास आप देखेंगे इस प्रकार से आपको देखने को मिलता है कि ये ब्रश आपको तिकोना ऐसे दिखेगा या फिर ऐसे ऐसे कंघी की तरह, इसको कंघी भी लिखा होता है कई बार, ठीक है। आप अपने बुक में अगर देखेंगे तो हो सकता है कंघी शब्द लिखा गया हो, ठीक है। तो कंघी जैसा बना होता है, तिकोना ऐसा बना हो जाता है। तो ये क्यों बनाया जाता है, ऐसे क्यों बनाया जाता है? तो यहां से बेटा, यहां से होता है आवेश का क्षरण, ठीक है। आवेश का क्षरण होता है क्योंकि हम जानते हैं आवेश जो होता है बेटा, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, आवेश घनत्व जो होता है, सिंपल सी बात है, आवेश घनत्व की हम बात करते हैं क्योंकि सतह पर फैल रहा है तो Q divide by क्या लिखते हैं बेटा, A। जहां एरिया कम होगा, क्षेत्रफल कम होगा, वहां क्या होगा बेटा, आवेश घनत्व ज्यादा होगा, सिंपल सी बात है। तो आवेश का घनत्व देखो तो कहां ज्यादा होगा, जहां पर नुकीला है, जहां नुकीला है वहां पर आवेश घनत्व ज्यादा होगा, जहां एरिया कम दिखेगा आपको वहां आवेश का घनत्व बहुत ज्यादा होगा। तो यहां जब आवेश घनत्व बहुत ज्यादा और ये पट्टी चल रही है तो यहां से आवेश का क्षरण होता है, और क्योंकि ये कुचालक पट्टी है, विद्युत रोधी है, तो इस पर आवेश रह जाते हैं और आवेश कुचालक वस्तु को जहां दिया जाता है वहीं पर रुक जाते हैं, तो आवेश रुक गए। और ये आवेश को यहां से एकत्रित कर लिया जाता है और जैसे यहां टच होगा लोहे से वो सतह पर अपने आप फैल जाएगा। अब ये बहुत बड़ा गोला है और इसको एकदम विलगित लिखा बनाया जाता है, इसको किसी से टच नहीं कराया जाता। निरोधी विद्युत रोधी स्तंभ होते हैं जिस पर इसको खड़ा रखा जाता है और इस पर आवेश बार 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 भरता चला जाता है। तो जैसे जैसे आवेश बढ़ता जाएगा, आवेश जैसे जैसे बढ़ता जाएगा, आप जानते हैं विभव बढ़ता जाएगा, तो वोल्टेज बढ़ेगा। अब हम जब विभवांतर की बात करते हैं तो किसके सापेक्ष बात करते हैं बेटा, यहां पर बात कर रहे हैं हम, भूसंपर्क तार दिख रहा है आपको, भूसंपर्क तार मतलब हम बात कर रहे हैं पृथ्वी के सापेक्ष। पृथ्वी का जो विभवांतर होता है, अर्थ का विभवांतर होता है, विभव सॉरी विभव होता है, वो होता है जीरो। तो अर्थ का जो विभव होता है, पृथ्वी का जो पोटेंशियल होता है वो जीरो हम मानते हैं, और इसका विभव हम बढ़ाते चले जाते हैं। इसका विभव तो जीरो के सापेक्ष कितना विभव बढ़ गया इसका, ये होगा विभवांतर। जैसे इसको मैं कह दूं कि चलो ये भैया V1 है हमारा और इसका विभवांतर V2 है, तो V1 और V2 का डिफरेंस क्या होगा, विभवांतर। विभवांतर आप लिखेंगे डेल्टा V बराबर क्या आ जाएगा, V2 minus V1।
दोनों का विभव लिख लेते हैं और क्या करेंगे बेटा, एक दूसरे से घटा देंगे, विभवांतर मिल जाएगा जो लगभग 10 लाख वोल्ट तक हम उत्पन्न कर सकते हैं। ठीक है, तो पृथ्वी के सापेक्ष हम बात करते हैं, क्योंकि इसका विभव तो हम बढ़ाते चले जा रहे हैं, किसके सापेक्ष बढ़ा रहे हैं, पृथ्वी के सापेक्ष। तो तुलना किससे कर रहे हैं, पृथ्वी, पृथ्वी के सापेक्ष। और इस प्रकार से ये बार बार ये पट्टा चल रहा है लगातार, ठीक है, इस तरह से ये पट्टा घूम रहा है, यहाँ से ये डायरेक्शन है इसकी चलने की, चल रहा है बार बार, यहाँ से आवेश दिया जा रहा है, यहाँ पर आवेश एकत्रित कर लिया जा रहा है और आवेश इस बड़े से त्रिज्या वाले गोले पर फैलता चला जा रहा है। तो आप जानते हैं धारिता जो होती है directly proportional to R, R का मान जितना बड़ा रखेंगे, जितना बड़ा गोला लेंगे उतना ज्यादा ये क्या होगा बेटा, इसकी धारिता होगी। और धारिता जब ज्यादा होगी तो आवेश ज्यादा धारण करेगा, और जितना ज्यादा आवेश धारण करेगा उतना ज्यादा विभवांतर उसका रहेगा। ठीक है, तो सिंपल सिंपल सा बेसिक सा कॉन्सेप्ट था। अब इसको अगर शब्दों में आपको लिखना है वर्किंग, जो मैंने वर्किंग समझाई है, शब्द में कैसे लिखना है, तो NCERT की किताब खोलिए या आप अपनी कोई भी बोर्ड की किताब खोलिए, उसमें कार्य विधि लिखिए, कार्यविधि आप वहां लिख सकते हैं। कुछ चीजें मैं आपको दिखा देता हूं, सिद्धांत यहां पर कुछ बताए गए हैं, इन सिद्धांतों को समझने का प्रयास करते हैं। तो यह निम्न सिद्धांतों पर काम करता है। तीक्ष्ण बिंदु की क्रिया, एक्शन ऑफ शार्प पॉइंट, जो हमने बताया कि कंघी है ना से आवेशों का क्षरण हो रहा है, या फिर तिकोना इस प्रकार से बनाया गया है इसको तीर की तरह। तो जो नुकीली जगह होती है वहां से आवेश का क्षरण ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि अभी दिखाया कि सिग्मा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है वन बाई ए के, क्षेत्रफल जितना कम होगा आवेश घनत्व उतना ज्यादा होगा। तो जो नुकीली जगह होती है वहां आवेश का घनत्व बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, तो आवेशित चालकों के निकुल, निकुल, नुकीले सिरों से आवेश का रिसाव होता है, क्षरण होता है। इसके कारण विद्युतीय वायु या गतिशील हवा आयनित हो जाती है आसपास, या पट्टे पर हम कह सकते हैं कि आवेश आ जाता है, जो चालक से दूर गति करता है और चालक से दूर गति करने करता है और जाके वहां पर चालक पर फिर पहुंचता है और वहां पर एकत्रित होता रहता है आवेश। अभी दिखाया आपको। दूसरा एक गुणधर्म इसमें यह है कि एक खोखले चालक को दिया गया आवेश दूसरी सतह को स्थानांतरित हो जाता है और इस पर एक समान रूप से फैल जाता है। देखो यहाँ पर तो चालक को आंतरिक सतह पर हम दे रहे हैं, आवेश अंदर जा रहा है, लेकिन चालक के अंदर हम जानते हैं विद्युत क्षेत्र क्या हुआ करता है, E बराबर जीरो। विद्युत क्षेत्र E बराबर जीरो रखना है तो बाहर बाहर पूरा आवेश यहाँ पर फैलता है, सरफेस पर फैलता है, चालक के सतह पर आवेश फैला करता है। कभी भी चालक के अंदर आवेश नहीं रहता, चालक के सतह पर फैला करता है। तो बेसिक सी छोटी सी चीज थी जो कि आपको बता दी मैंने, पूरा कॉन्सेप्ट आपके सामने है। ठीक है, अब इसके उपयोग की अगर मैं बात करूं तो इसका उपयोग आप देख सकते हैं। उपयोग क्या है बेटा, उपयोग क्या है बेटा यहां पर उपयोग अगर मैं दिखाऊं आपको तो उच्च विभवांतर उत्पन्न करने के लिए कितना, लगभग लगभग 10 लाख वोल्ट, ठीक है, 10 लाख वोल्ट आप लिख सकते हैं।
और प्रोटॉन, ड्यूट्रॉन, अल्फा कण, अर्थात धनात्मक कणों को ही आप देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा गया है प्रोटॉन पर भी धनात्मक आवेश, ड्यूट्रॉन पर भी धनात्मक आवेश, अल्फा कण भी धनात्मक आवेश आदि को त्वरित करने के लिए नाभिकीय विघटन में, ठीक है, या नाभिकीय विघटन में, नाभिकीय विखंडन में इस तरह से इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। विखंडन में तो नहीं, विघटन में उपयोग किया जाता है, न्यूक्लियर डिके जो होता है, ठीक है। अच्छा, इसका दोष क्या है? अगर आपसे दोष पूछा जाए तो दोष क्या लिखेंगे? कोई बच्चा बता सकता है दोष क्या है? दोष, पहला दोष तो ये है कि इसका आकार बहुत बड़ा होता है, तो इसको, ठीक है, आकार, ठीक है, बहुत बड़ा होने की वजह से, बहुत बड़ा होने की वजह से या होने के कारण एक स्थान से, एक स्थान से दूसरे स्थान तक, ठीक है, दूसरे स्थान तक नहीं ले जाया जा सकता। पूरा मतलब है, समझिए कि एक बहुत बड़ा कमरा है वैसा हो गया, तो नहीं ले जाया, जाया जा सकता। ये बहुत बड़ा इसका उपयोग है, ठीक है। दूसरा, काफी महंगा होता है, ठीक है, महंगा भी होता है, ये महंगा होता है, आप लिख सकते हैं, ठीक है। और कुछ इसका उपयोग, इसका दोष जो आप बताना चाहें मुझे। सुहार, सुना है बिहार में बहुत ताकत है। आ, मैडम जी आ गए क्या? हाँ, तो सुना है बिहार में बहुत ताकत है। बिहार में ताकत नहीं है बेटा, बिहारियों में ताकत है, ऐसा बोलिए। हाँ, जो वहां के लोग हैं उनमें ताकत है, बिहार में ताकत कहाँ से आएगी? लोगों से आएगी ना। हाँ जी, कुछ और? उच्च विभव के कारण क्या? उच्च विभव के कारण क्या? मतलब किसी को पढ़ना नहीं है, किसी को पढ़ना नहीं है। जब मैं पूछ रहा हूं, मतलब ऐसी ही चैटिंग करने के लिए आप लोग आते हैं, है ना। चलिए फिर रहने देता हूं, मैं इसको छोड़ देता हूं, नहीं लिखता हूं फिर। उच्च विभव के कारण, उच्च विभव के कारण, उच्च विभव के कारण क्या है? उच्च विभव के कारण क्या? उच्च विभव के कारण क्या? जान ले लेगा ये, मार डालेगा, क्या करेगा? आकार बड़ा होने के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना मुश्किल, यह महंगा होता है, तो वो चीज़ तो लिख दी मैंने। और कुछ? वो तो लिख दिया, महंगा होता है, है ना, दोनों चीजें लिख दी मैंने। अगर कोई तीसरा है तो लिखना जरूर, ठीक है। अगर आपको तीसरा कुछ पता है तो जरूर लिखना। इसके दोष में यही वैसे दो चीजें मुझे पता है, ठीक है। नहीं पढ़ा है तो पढ़ा दिया ना मैंने, नहीं पढ़ा है तभी तो पढ़ाया, पढ़ा होता तो फिर दिक्कत ही क्या थी, ठीक है। हाँ, तो ये सारी चीजें हो गई है। ये डायग्राम एक बार देख लीजिएगा, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है।
कि ये पट्टी चलती रहती है, मोटर है, मोटर चलती रहती है और यहाँ पर एक घिरनी लगी हुई है जिस पर से पट्टी है ना, ये पट्टी चलती रहती है। पट्टी कैसी है? विद्युत रोधी पट्टा है जो आवेश लाता है तथा प्रदान करता है किसको? इस धात्विक ब्रुश को। धात्विक ब्रुश पर आवेश जब आता है, मतलब एक तरह का लोहा है, इस पर जब लोहे पर आवेश या किसी भी धातु है, धातु पर आवेश आएगा तो ये धातु पर आवेश फैल जाता है, आ, सतह पर, सतह पर आवेश फैल जाता है। इसके सापेक्ष हम देखते हैं भूसंपर्कित जो तार है, या हम कह सकते हैं जो पृथ्वी है, पृथ्वी के सापेक्ष इसका विभवांतर देखते हैं तो ये बहुत उच्च विभवांतर हो जाता है पृथ्वी के सापेक्ष। जीरो वोल्ट के सापेक्ष कितना, जो विभवांतर यहाँ का है वो लगभग लगभग दस लाख वोल्ट तक बढ़ जाता है, दस लाख वोल्ट। अच्छा, दस लाख वोल्ट से भी हम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आकार में और बड़ा कर दूं, आवेश बहुत ज़्यादा दे दूं तो और बड़ा हो जाएगा। तो धारिता जितनी ज़्यादा बढ़ाएंगे उतना ज़्यादा आवेश दे सकते हैं, और जितना ज़्यादा आवेश देंगे उतना ज़्यादा विभवांतर उत्पन्न कर सकते हैं। सिंपल सी चीज़ है, तो सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं, याद रखेंगे, ठीक है। कॉन्सेप्ट सारे मैंने आपको बता रखे हैं, और अच्छा लगा नहीं आप लोगों से आज बात करके, क्योंकि आप लोग तीन बजे की क्लास में लगातार नंबर गिरता चला जा रहा है, तो मैं तीन बजे की क्लास को या तो बंद कर दूं या क्या कर दूं, मुझे समझ में आ नहीं रहा है, क्योंकि लग नहीं रहा है कि पढ़ेंगे। अच्छा, मैं आपको बता दूं कि कल तीन बजे मैराथन क्लास है, कल तीन बजे सेकंड बुक के सारे, कल तीन बजे सेकंड बुक के सारे, हाँ, सारे डेरिवेशन हम करने वाले हैं, इंपॉर्टेंट डेरिवेशन। तो भूलिएगा मत, तीन बजे कल आना है और आराम से चार घंटे के लिए आना, एकदम फ्री होके कि चार घंटे तक तो बिल्कुल बैठना है, ठीक है। ऐसा दिमाग लेके आना कि तीन बजे से लगभग छः सात बजे तक आराम से चलेगा, सात बजे तक तो बिल्कुल है ना, भागना नहीं है। तीन घंटे से लेके चार घंटे तक की क्लास चलेगी जिसमें सारे डेरिवेशन करेंगे, और सारे डेरिवेशन अगर आप करना चाहते हैं तो बिल्कुल आना है, क्योंकि आप लोगों के लिए ही क्लास लगाई जाएगी, मेरे लिए क्लास नहीं है, ठीक है, वो आप लोगों के लिए क्लास है। और जितना हो सके उतना क्लास को शेयर करना। तो आज के लिए बस यहीं तक रहेगा बेटा। एक बार जाने से पहले क्लास को शेयर करके जाएंगे ताकि और बच्चों तक ये क्लास पहुंच जाए, आपके बाद भी जो बच्चे हैं वो क्लास को देखें और उनको भी थोड़ा सा फायदा हो इस चीज़ का। जो नए बच्चे आएंगे वो सब्सक्राइब जरूर करेंगे, और अगर लाइक वाइक नहीं किया है, पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, ऐसे ही बस जोश के साथ पढ़ते रहें और बढ़ते रहें और भौकाल मचाते रहें। चलिए बाय बाय, टेक केयर।